पाठ ग्यारह। Chatur Charwaha. पाठ प्रवेश। पहेली बूझना बुझाना बुद्धि चातुर्य के साथ साथ एक प्रकार की कला भी होती है। बुल्गारिया की यह लोक कथा एक ऐसे ही चरवाहे की कहानी है, जो अपनी पहेलियों से किसी को भी आश्चर्यचकित कर देता था। मनुआ एक चतुर चरवाहा था। भेड़ों को चराते हुए एक दिन वह चिल्लाया,
मैंने पहेली बूझ ली, मैंने पहेली बूझ ली।
वहीं से एक घुड़सवार जा रहा था।
ऐ लड़के, तुमने मेरे घोड़े को इतना क्यों डरा दिया? क्या तुम बिना शोर मचाए चुपचाप अपनी भेड़ें नहीं चरा सकते?
मैंने जानबूझकर उसे नहीं डराया।
अच्छा तो फिर तुम चिल्लाए क्यों? तुमने अपनी फर की टोपी नीचे क्यों फेंकी?
मैंने एक पहेली बूझ ली है तो मुझे लगा कि मैंने बहुत बड़ा काम कर लिया है।
तुम्हारी पहेली क्या थी? मुझे बताओ, मैं भी बता सकता हूँ।
वह कौन सी चीज़ है जो आदमी से ऊँची भी है और मुर्गी से छोटी भी?
घुड़सवार सोचते हुए।
मैं हारा, बताओ, क्या जवाब है?
जनाब, मेरी यह टोपी। टोपी मुर्गी से छोटी है, पर जब पहन ली जाती है तो आदमी से ऊँची हो जाती है।
तुम बुद्धिमान हो। मैं तुम्हारी भेड़ों में से एक भेड़ खरीदना चाहता हूँ। तुम्हें मुँह मांगा धन दूँगा, पर मुझे वह भेड़ चाहिए जो न सफ़ेद हो, न काली, न भूरी और न चितकबरी और न ही किसी दूसरे रंग की।
ठीक है, मैं आपके लिए ऐसी भेड़ तलाश करके रखूँगा।
अगले दिन।
क्या तुम्हें भेड़ मिली जैसी मैंने तुमसे कही थी?
हाँ साहब, मिल गई जैसी आपने मांगी थी। मेरे बाड़े में बंद है, पर उसे लेने के लिए आदमी उस दिन भेजिए जिस दिन न सोमवार हो, न मंगलवार, न बुधवार, न बृहस्पतिवार, न ही शुक्रवार, शनिवार या रविवार हो। वह किसी और दिन आए तो बेहतर होगा। दाम जो आप देना चाहें वही दीजिएगा।
यह सुरीली बांसुरी तुम्हारे लिए, यह मेरी ओर से भेंट है। जितने सुंदर तुम जवाब देते हो, उतनी ही अच्छी तरह बांसुरी बजाओ। यह बांसुरी अपनी मधुर आवाज़ से तुम्हारा दिल बहलाएगी।
कहते हैं, तभी से चरवाहे और बांसुरी का गहरा संबंध है।